Hello जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, another day another vlog in my life. कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब बिल्कुल जी, आज है मेरी बर्थडे और आज एक्चुअली क्या है कि हम लोगों का घर का एक रूल है कि जब भी किसी की बर्थडे आती है, एनिवर्सरी आती है, कोई भी ख़ास मौका आता है तो हम लोग उस दिन उसको विश ज़रूर करते हैं, लेकिन हम उसको सेलिब्रेट हमेशा वीकेंड पे ही करते हैं क्योंकि वीक डेज़ में हमारा स्केड्यूल बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कंजस्टेड होता है, बहुत टाइट होता है। तो हम लोग इसको इसलिए जो सेलिब्रेशंस होती हैं, जो हम लोगों ने कहीं जाना होता है, क्योंकि आपको पता है नॉर्मली यही होता है कि आप थोड़ा बहुत सेलिब्रेट कर लेते हैं, कुछ खा पी लेते हैं, that is it. तो आज था मेरा बर्थडे और बच्चों ने मुझे विश नहीं किया। एज़ यूजुअल आपको याद होगा कि मदर्स डे पे भी इन्होंने ऐसा ही किया था, इन्होंने मुझे विश नहीं किया। तो एकदम से सुबह मैं उठी, मैंने काम शाम किए और सारे अपने अपने कामों में लगे हुए थे। तो आ, मैंने कहा अच्छा इनको याद नहीं है, हालांकि मुझे पता था कि इनको याद है, लेकिन मैंने कहा शायद भूल रहे हैं, शाम में विश करेंगे, किसी वक्त विश कर देंगे। मुझे ये यकीन था कि इनको याद है क्योंकि मेरी बर्थडे होती है फिफ्टीन को और मेरे हस्बैंड की नवीद की बर्थडे होती है थर्टीन को। तो थर्टीन को हम ऑलरेडी नवीद को विश कर चुके थे, उनको हमने उनको सरप्राइज़ मिला था क्योंकि उनको खुद भी याद नहीं था कि उनकी बर्थडे है। तो बच्चों ने उनको सरप्राइज़ दिया, मैंने उनको सरप्राइज़ दिया कि हम लोग रात को गए, उनको वो हम लोग ऑलमोस्ट होने वाले थे, तो मैंने बच्चों को मैसेज किया कमरे में आ जाओ सारे। तो सारे बच्चे कमरे में आ गए, हमने नवीद को विश किया था। उनके लिए वो सरप्राइज़ था, लेकिन मेरे लिए इसलिए सरप्राइज़ नहीं होता क्योंकि मुझे पता होता है कि अगर मैंने आज इनको विश किया तो उनको पता है कि एक दिन बाद मेरी बर्थडे है। तो मुझे पता था इनको पता, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि इनको आ, ये मुझे किस वक्त विश करने वाले हैं। तो जनाब क्या हुआ कि ये तो सब लोग चले गए अपने अपने स्कूल, सब काम मैंने किए। अभी देखे मैंने अभी नाश्ता भी नहीं किया, मैंने अभी नाश्ता करना है। तो जब मैं चल ये लोग चले गए तो मैं घर की क्लीनिंग कर रही थी। तो दुजाना ने, नॉर्मली दुजाना या मेरे बच्चे ऐसा नहीं करते कि अपने जो घर के जो उनके कपड़े होते हैं अगर उनको लॉन्ड्री में डालना तो वो लॉन्ड्री बिन में जाके डालते हैं। तो आज उन्होंने क्या किया कि उन लोगों ने सारे के सारे जो कपड़े हैं वो बाहर डाल दिए। तो कहते हैं अम्मा हम बिजी हैं, प्लीज़ आप कर देना, हमें देर हो रही है। तो मैंने कहा ठीक है मैं डाल दूंगी लॉन्ड्री बिन में। तो मैंने कपड़े उठाए, मैं लॉन्ड्री बिन की तरफ गई, मैं आगे गई तो मुझे ये सरप्राइज़ मिला है जनाब। ये देखें, आ, ये वहाँ पे पड़ा हुआ था। I don't know कि ये इन लोगों ने कब ख़रीदा है कब नहीं ख़रीदा। तो मैंने अभी इसको देखा, मैंने कॉल की, मैं नवीद को कॉल की, तो मैंने कहा नवीद आपने किस वक्त ये ख़रीदा? कहते मैंने तो नहीं ख़रीदा। तो मैंने कहा किसने ख़रीदा था? तो कहते हैं हमने कहा कभी तुम्हें भी हम भी सरप्राइज दे दें क्योंकि तुम हमेशा करती हो सबके लिए, तो हमने कहा तुम्हारी बारी है। तो उन्होंने क्या किया था, कल मैं और नवीद गए थे कॉफ़ी पीने के लिए। कॉफ़ी पी के हम जब वापस आए ना तो जाना जाता है स्केट करने के लिए, उसको तकरीबन आधा पौना घंटा लगता है। तो कल जाना चला गया स्केट करने के लिए, मुझे उसने नहीं बताया कि वो क्या कहाँ जा रहा है। स्केटिंग के बहाने गया, इसने वहां से कार्ड्स खरीदे, ये दो कार्ड्स हैं और ये बुके ख़रीदा और ये बेचारा बुके हाथ में पकड़ के इतनी दूर से वो आया स्केट करते हुए। तो मैंने कहा चले आपके सामने खोलती हूँ कि मैं तो बड़ी खुश हुई इसको देख के, मुझे बड़ा ही अच्छा लगा। लेकिन मैं अभी खोलती हूँ, मुझे फूल बड़े अच्छे लगते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा ख़रीदती नहीं हूँ क्योंकि जब वो मुरझा जाते हैं ना तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो चलिए इनको खोलते हैं और देखते हैं कि दजाना ने क्या पसंद किया। वैसे तो इन सब की तरफ से है, और जो गिफ्ट्स वगैरह होते हैं, मैंने भी नवीद को अभी तक कोई गिफ्ट नहीं दिया, नवीद ने भी मुझे अभी तक कोई गिफ्ट नहीं दिया। तो जो गिफ्ट है ना, मैं कैमरा थोड़ा ऐसे कर दूँ ताकि आपको नज़र आए। तो जो गिफ्ट है ना वो हम लोग ख़रीदेंगे इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह ताला वीकेंड पे। और तो ये देखें, ये है जी फूल। अब ये दजाना <laughs> दजाना की चॉइस है, दजाना लेके आया है। मैं आपको इसको थोड़ा सा अनरैप करके दिखा दूं अगर तो, एक सेकेंड, क्योंकि इनको रैप करवाना होता है ना आपको फूलों को, अगर आपने फूल किसी को गिफ्ट करने हैं तो ये रैप करवाने पड़ते हैं। तो ये देखें, ये लें, ये है जी फूलों का बुके और इतने प्यारे, स्मेल भी बहुत अच्छी है इनकी, दजाना का उसकी चॉइस है। और भी मैं इसको लगा दूंगी आ, किसी भी वेस्ट के अंदर ताकि ये अच्छे से ज़िंदा रहें कुछ दिन के लिए। और साथ में है कुछ कार्ड्स और कुछ कैश भी, I have no idea, कुछ कैश भी है और कार्ड्स हैं, साथ फूल है। मैंने कहा चले आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मेंशन करूँगी मेरी एक ही सब्सक्राइबर, I don't know उन्होंने कैसे याद रखा। मैंने सिर्फ अपनी बर्थडे एक दफ़ा मेंशन की थी अपने एक लाइव में, उनको याद थी। उनका नाम है जी मरियम भट्ट। उनका मैं नाम स्पेशली आज ले रही हूँ, मैं हर एक का नाम नहीं लेती हूँ, उनका स्पेशली नाम लूँगी क्योंकि उन्होंने मुझे थर्टीन को भी मैसेज किया था जैसे नवीद की बर्थडे थी, और उन्होंने मुझे कल भी मैसेज किया रात में जब आपकी मॉर्निंग हो चुकी थी। तो पहला मैसेज मुझे उन, मुझे उनका आया था बर्थडे का। So thank you so much Maryam आपका मैसेज का और आपका याद रखने का, क्योंकि मैंने कभी किसी को बताया नहीं। एक दफ़ा मैंने शायद मेंशन किया था अपने लाइव में, तो वो आपने याद रखी। Thank you so very much. और थैंक यू सो मच आप सबके प्यार का, मोहब्बतों का और अपनी फैमिली का। और अल्लाह ताला ऐसी फैमिली सबको दे। यकीन करें मैं बहुत ज़्यादा लकी हूँ कि मुझे ऐसी फैमिली मिली है, ऐसा हस्बैंड, ऐसे बच्चे जो बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। तो चलें जनाब, अभी आज हमने कोई सेलिब्रेट नहीं करना, आज बस ये था एक गिफ्ट, एक सरप्राइज़, और इंशाअल्लाह ताला उसके साथ अब आपको लेके जाऊंगी नॉर्मल व्लॉग की तरफ आज का। और इंशाअल्लाह ताला वीकेंड पे हमारी कोशिश होगी कि थोड़ा बहुत हमारी बर्थडेज को हम सेलिब्रेट कर लें। तो चलें लेके चलती हूँ आपको अपने नॉर्मल व्लॉग की तरफ से। Let's go and enjoy.
चलें जनाब, तो अभी मैं नीचे सुबह जब आई थी आई तो मैंने कहा आपको दिखा दूँ कि मैं किस तरीके से बच्चों के लंच जो बॉक्सेस होते हैं उनको वॉश करके मैं ऐसे उनको रख देती हूँ शेल्फ़ के ऊपर ताकि वो अच्छे से ड्राई हो जाएं। वाटर बॉटल्स भी रात को धो देती हूँ और उनको उनकी लिड्स बंद नहीं करती ताकि वो अच्छे से ड्राई हो जाएं और उनमें किसी तरीके की कोई स्मेल ना आए, क्योंकि पता है अदरवाइज़ ये इनका जो जो वाटर बॉटल्स होती हैं इनमें अक्सर स्मेल आ जाती है, तो इसको काफ़ी देर के लिए खुला रखना बड़ा ज़रूरी होता है। और आप देखिए कितने ये साफ़ सुथरे लगते हैं। हाँ, वैसे तो ये डिश वॉशर भी सेफ़ हैं, लेकिन आपको पता है मैं मोस्टली डिश वॉशर में बर्तन नहीं लगाती हूँ, लेकिन कल रात मैंने लगाए थे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बर्तन थे। तो आप देख लें ये डिश वॉशर बिल्कुल फुल था और मैंने रात को चला दिया था और अब ये सारे बर्तन ड्राई हो चुके हैं। इनको निकालेंगे, इनको प्रॉपर जगह पे रखेंगे, लेकिन बाद में ये सारे काम बाद में करेंगे, पहले बच्चों के लंच वगैरह पैक करने हैं। और आज मैंने यही आपको दिखाना था कि मैं किस वक्त नीचे आती हूँ और कैसे मैं सुबह सुबह उठ के ये सारे काम करती हूँ। डेली जो व्लॉग्स होते हैं उसमें आप देख भी रहे हैं और ये चीज़ें मुझे अच्छी लगती हैं आपके साथ शेयर करना, क्योंकि मेरी ज़िंदगी का ये बहुत अहम पार्ट है। पूरी जो मॉर्निंग्स होती हैं मेरी ऐसे ही गुजरती हैं। उसके अलावा मैं आपको मॉर्निंग में और कुछ दिखा नहीं सकती क्योंकि यही मेरी मॉर्निंग की रूटीन है, बच्चों के साथ तैयारी करना, उनके चीज़ें पैक करना, उनको स्कूल भेजना और ये सारी चीज़ें। I know कि जो सारी मॉम्स होंगी जो मेरे व्लॉग्स देखती होंगी वो इस बात से एग्री करेंगे कि जब स्कूल स्टार्ट हो जाते हैं ना तो सबका रूटीन जो है ना वो सेम हो जाता है, उसमें कुछ भी चेंज नहीं आता। लाइक आपको पता होता है कि आपने अपने ये काम किया तो नेक्स्ट ये करेंगे, उसके बाद ये करेंगे, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता जो अनप्रिडिक्टेबल होता है या कुछ ऐसा जो आप आगे पीछे कर सकते हो। लंच की भी वही रूटीन होती है मेरी। मेरी आदत है ये कि साथ साथ बच्चों के ब्रेकफास्ट, साथ साथ बच्चों के लंच, सारे काम टुगेदर करती हूँ, तभी कहीं जाके ये दो ढाई घंटे में ये सारा काम कंप्लीट होता है। क्योंकि उसके बाद मुझे जब बच्चे चेंज करके आ जाते हैं उसके बाद मेरी कोशिश होती है कि बच्चियों के अगर बाल बनाने हैं, जिस तरह आजकल मेरा दिल कर रहा होता है कि चलो बच्चियों को मैं बोल दूँ कि तुम लोग कोई हेयर टाई करवा लो या तुम लोग ब्रेड बनवा लो, कुछ भी कर लो, तो वो भी करना होता सारा काम। तो इसलिए मैं ये फूड का काम पहले करती हूँ, उसके बाद उनकी तैयारी का काम करती हूँ। तो लंच के आइडियाज़ आप फिर आज देख सकते हैं कि मोस्टली बड़े बच्चों का तो सेम ही है लंच, लेकिन जिब्राइल ने आज मुझे कहा था कि मुझे बिरयानी दे दें, तो उसको मैंने दे दी थी बिरयानी। आ, मैंने बनाई थी तो मेरे पास लेफ़्ट ओवर थी, तो उसने कहा, और ये स्लंट्रो आप देख रहे हैं कि ये इसके ऊपर स्लंट्रो क्यों है, तो जिब्राइल को स्लंट्रो बहुत अच्छे लगते हैं। वो कहती है कि मुझे स्लंट्रो हर चीज़ पे डाल के दे दो, वो मेरे पे गई है <laughs> बिल्कुल माँ पे कि मुझे भी धनिया बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये बच्चों के तीनों के लंच पैक हुए पड़े हैं, बस इनको हम बंद करेंगे। तो अभी आपको वैसे मैं दिखाती भी हूँ कि कुछ लोगों ने मुझे पूछा था कि जिस तरह से आप इस तरह से फूड देती हैं तो क्या वो फूड आपस में स्पिल तो नहीं होते? तो नहीं जनाब, ये देखें इतने अच्छे तरीके से ये टाइट हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, उसके बाद ये फूड बिल्कुल भी स्पिल नहीं करता। मैंने बच्चों से बहुत दफ़ा पूछा कि क्या कोई चीज़ जो कुछ चीज़ें मिक्स तो नहीं हो जाती, तो कहते हैं नहीं अम्मा ये बिल्कुल एज इज़ खुलता है, जैसे आप हमें सुबह में देती हैं बिल्कुल वैसे ही ये मॉर्निंग के बाद जब हम इसको फर्स्ट रिसेस में खोलते हैं तो ये बिल्कुल ऐसे ही होते हैं। तो ये मुझे बड़े ही अच्छे लगे हैं और I think कि जब अभी तक जितने भी मैंने लंच बॉक्सेस ख़रीदे हैं ये उन सब में से सबसे अच्छे थे और बड़ा अच्छा डिसीजन लिया था क्योंकि अभी मैंने देखा स्टोर में बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। I don't know आपके किसी नेबरहुड में ये स्टोर्स में अवेलेबल हों तो हों, लेकिन हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है।
तो चलें जनाब, मैंने कहा आज आपको सुबह की रूटीन दिखाई है तो आज मैं आपको बाहर लेके जाती हूँ क्योंकि आज बेशक मेरी बर्थडे थी, लेकिन आपको बता चुकी हूँ कि हम लोग बर्थडेज हमेशा वीकेंड पे ही सेलिब्रेट करते हैं और हमें नहीं पता कि हम कितनी या किस तरीके से हम अपनी बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे, क्योंकि मैं बच्चों के लिए तो काफ़ी एहतमाम करती हूँ कि थोड़ा सा जाती हूँ, एक हम लोग बाकायदा एक इन, वो कहते हैं ना माहौल बनता है बर्थडे वाला, लेकिन I don't know हम लोग कैसे सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन अगर जो भी करेंगे थोड़ा बहुत करेंगे, लेकिन वो करेंगे हम वीकेंड पे ही। तो वही रूटीन के सारे दिन काम मैंने किए और आज शाम में मैं बाहर निकली तो मैंने कहा आपको थोड़ा सा बाहर का व्यू दिखाती हूँ, क्योंकि अब वेदर हो रहा है चेंज। ट्रीज़ को आप देख सकते हैं कि वो येलो होना स्टार्ट हो चुके हैं, फॉल आ चुका है, तो फॉल में भी देखिएगा। अब मैं आपको बार बार ये ट्रीज़ दिखाऊंगी कि कैसे इतने हरे भरे ट्रीज़ पहले येलो होते हैं, फिर येलो से ये सारे ट्रीज़ जो हैं इनकी लीव्स सारे गिर जाएंगे, ये बिल्कुल बेचारे गंजे हो जाते हैं। और वो इतना ये मुझे बड़ा सैड सा लगता है, ये ये वाला टाइम मुझे इतना पसंद नहीं है। अजीब मुझे लगता है कि जैसे बिल्कुल सैड और सब चीज़ें बिल्कुल मुरझाई मुरझाई, मुझे ऐसी अच्छी फीलिंग नहीं आती है। इवन जो मेरे घर के जो बाहर के जो सारे श्रब्स हैं, ये जो प्लांट्स हैं, वो भी सारे अब बिल्कुल डाई होने के करीब हैं, वो येलो होना स्टार्ट हो चुके हैं, लीव्स उनके बड़े वीक हो चुके हैं, तो मुझे अच्छा नहीं लगता। लेकिन यही वो कहते हैं ना कि सर्कल ऑफ लाइफ है कि ऑलवेज़ ऐसा ही होता है कि कभी चीज़ें आ रही हैं तो कभी जा रही हैं, ये वेदर के साथ डिपेंड करता है। तो मैंने बस यही सोचा कि आज आपको बाहर जाऊंगी जब मैं कॉफ़ी पीने के लिए, तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि आजकल ये घास या दरख्त ये कैसे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि फॉल का भी स्टार्ट है अभी, ये तकरीबन एक एक सवा महीना लेंगे तो ये बिल्कुल येलो हो जाएगा। और कुछ ट्रीज़ इतने प्यारे लगते हैं, पहले वो येलो होते हैं, फिर वो रेड होते हैं, फिर वो मरते हैं, और वो इतना प्यारा एक, मैं इस दफ़ा आपको लेके जाऊंगी जहाँ पे हम कॉफ़ी पीने जाते हैं, वहीं पे वो होती है एक जगह जहाँ पे ये लोग, इतने लोग आते हैं अपने फ़ोटो सेशन वगैरह करवाने के लिए, क्योंकि एक डेढ़ हफ्ते के लिए वहाँ के जो सारे ट्रीज़ हैं ना वो येलो एंड रेड हो जाते हैं। तो वो व्यू इतना प्यारा लगता है फॉल का, इतना प्यारा लगता है, मैंने इस दफ़ा आपको ज़रूर दिखाना है। तो बस जनाब हम लोगों ने कॉफ़ी पी, वहाँ से हम लोग वापस आ गए। वापस आए हैं तो आ, बल्कि मैं कल आपको दिखाऊंगी कॉफ़ी कहाँ से पी रही हूँ आजकल, क्योंकि आप लोग को मैं रोज़ बोलती हूँ कि मैं कॉफ़ी पीने गई, लेकिन आपको साथ नहीं लेके जाती। आज मुझे याद नहीं रहा फ़िल्म करना, लेकिन इंशाअल्लाह ताला कल ज़रूर फ़िल्म करूँगी और आपको दिखाऊंगी। मेरी कोशिश होगी कि अगर आज हम लोग गए, क्योंकि आज जाना का है नवीद का जो क्लब का टाइमिंग है वो थोड़ी डिफरेंट है, तो अगर मैं गई तो मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगी ताकि आपको अपनी कॉफ़ी की वीडियो भी शेयर करूं। तो अभी जनाब बस हम पहुँचे हैं बैंक, बैंक से मुझे कुछ कैश निकलवाना था, तो मैंने नवीद को बोला कि चलते हैं, क्योंकि नॉर्मली आपको पता है, मैं आपको बता चुकी हूँ कि मैं कैश कैरी नहीं करती, कार्ड्स वगैरह होते हैं, तो कहीं पे अगर आपको कैश की ज़रूरत होती है तो वो मुझे यहाँ से आके एटीएम से निकलवाना पड़ते हैं। तो बस हम लोग आ गए थे हमारे बैंक और यहाँ से हम लोग निकलवा लेंगे एटीएम से पैसे और फिर यहाँ से घर जाएंगे।
घर जाके खाना शाना खाएंगे। इस तरीके से मैंने आज आपका अपना बर्थडे का दिन गुजारा, क्योंकि परसों नवीद की बर्थडे थी तो भी हमने यही किया था, कुछ ख़ास नहीं हुआ। बल्कि इन लोगों ने तो मुझे फिर छोटा सा एक सरप्राइज़ दिया कि फूल वगैरह लेके आए। मैंने तो ये भी नहीं किया था इस दफ़ा, क्योंकि मेरे ज़हन में एक ही प्लान था कि विश करेंगे लेकिन हम लोग इसको सेलिब्रेट करेंगे वीकेंड पे। और बच्चे मुझे कल पूछ रहे थे कि अम्मी अम्मा के वीकेंड का क्या प्लान है, तो मैंने उनको बोला कि मेरा बेटा अभी तो देखते हैं, अभी एक दो दिन है, जब आया आएगा वीकेंड तो फिर प्लान बनाएंगे। एक्चुअली वीकेंड भी हम लोगों ने थोड़े थोड़े बिज़ी रखे होते हैं, आपको पता है ग्रॉसरीज़ वगैरह करना, घर के बाहर के काम करना, शॉपिंग करना, ये सारी चीज़ें भी साथ साथ चलती हैं। और फिर तो जाना है नवीद, ये इनके आ, इनका क्लब भी होता है, टूर्नामेंट वगैरह इनके होते हैं, वो भी वीकेंड्स पे होते हैं। तो इसलिए वीकेंड का अहेड ऑफ टाइम ये कहना कि हम ये करेंगे ये ये करेंगे वो मुश्किल हो जाता है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला आपको दिखाऊंगी कि कैसे सेलिब्रेट किया और हम लोगों ने एक दूसरे को गिफ्ट्स क्या दिए, वो भी बहुत, वो मुझे पता तो है लेकिन मैं आपको बताऊंगी <laughs> नहीं। मुझे ये बिल्कुल पता है कि मैंने नवीद को क्या देना है और नवीद ने मुझे क्या देना है, लेकिन वो अभी आपको नहीं बताऊंगी, आपके लिए एक सीक्रेट रहेगा। तो जब इंशाअल्लाह ताला आप वो व्लॉग देखेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि हम लोगों ने एक दूसरे के लिए क्या ख़रीदा है। एक्चुअली हम लोगों को पता होता है, हम लोग एक दूसरे को गिफ्ट ऐसे ही करते हैं कि हमें पता होता है कि मुझे ये लेके दे रहे हैं ये और मैं इनको क्या लेके दे रही हूँ, इसलिए हम दोनों के लिए कोई सरप्राइज़ नहीं है। मुझे भी पता है, इनको भी पता है, लेकिन अभी हम लोगों ने शॉपिंग कंप्लीट नहीं की। जैसे ही कंप्लीट हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे अपने बर्थडे के व्लॉग में कि हम लोगों को क्या मिला गिफ्ट में, क्योंकि ये भी बड़ा एक मज़ा आता है लोगों के व्लॉग्स देख के कि अच्छा आपकी बर्थडे थी, अच्छा आपकी एनिवर्सरी थी, आपको क्या मिला, अच्छा आपने क्या दिया। तो ये बड़ी चीज़ें होती हैं और इससे आपको आइडियाज़ भी कभी कभी मिल जाते हैं कि आप कहते हैं कि चलो ठीक है जी है, उसने ये दिया तो नेक्स्ट टाइम हम भी ज़हन में रखेंगे कि अगर हमें, क्योंकि ये आइडियाज़ लेना ही सबसे मुश्किल काम होता है। मुझे तो आइडिया ही नहीं मिलता, स्पेशली अगर मैंने कभी नवीद को कोई लाइक सरप्राइज़ देना है तो वो मेरे लिए सबसे मुश्किल होता है, क्योंकि मुझे उनकी चॉइसेस का तो पता है लेकिन फिर भी मैं कंफ्यूज होती हूँ कि I don't know कि उनको वो चीज़ अच्छी लगेगी कि नहीं लगेगी। इसलिए नॉर्मली हम दोनों इकट्ठा जाते हैं एक दूसरे के लिए और इकट्ठे जाके गिफ्ट ख़रीद लेते हैं। तो फिर उसमें ये होता है कि जो चीज़ भी हमें अच्छी लगती है हम ले लोग ले लेते हैं और इस तरीके से वो गिफ्ट भी हो जाता है और उसकी बंदे की अपनी चॉइस भी उसमें शामिल हो जाती है। तो बस जनाब ये देखिए सारे काम वगैरह किए हैं, यहाँ पे आए थे, कॉफ़ी पी, उसके बाद थोड़ी ड्राइव वगैरह भी आज हमने की है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं घर, घर जाके खाएंगे खाना। खाना ऑलरेडी मेरे पास पड़ा है, आई फ्रेश नहीं बनाया, मेरे पास थोड़ा सा लेफ्ट ओवर फूड है वही खाएंगे और फिर उसके बाद दिन हो जाएगा डन। इस तरीके से आज मैंने पूरा दिन गुजारा अपना बर्थडे स्पेशल। और आपको पता है कि जब आप एक बच्चे होते हैं ना वो बड़े एक्साइटेड होते हैं, जब उनकी बर्थडेज होती हैं तो वो इतने एक्साइटेड होते हैं सारा दिन, लाइक उनकी एक्साइटमेंट अरूज पे होती है। लेकिन जब आप बड़े हो जाते हैं ना तो आपको खुशी तो बिल्कुल होती है। मैं स्टिल बहुत हैप्पी थी, आज मेरा दिन बहुत अच्छा गुजरा, लाइक ये फीलिंग थी कि आज मेरी बर्थडे है, लेकिन वो एक वो होती है ना सेलिब्रेशन वाली, वो वो जो मोड होता है वो आपका वो आपका ऑन नहीं रहता। लेकिन हम फिर भी अगर मैं अपना कंपैरिजन करूँ अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ या लोगों के साथ, तो मुझे लगता है कि हम लोग फिर भी बहुत सेलिब्रेट करते हैं, खुश होते हैं, सरप्राइजेस देते हैं एक दूसरे को। कुछ लोग तो बिल्कुल भी इन चीज़ों को, जैसे जैसे वो बड़े होते हैं वो इन चीज़ों को सेलिब्रेट करना बिल्कुल भूल जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे, मेरी फैमिली और मैं ख़ुद भी, हम लोग इन चीज़ों को याद रखते हैं। और फिर पाकिस्तान से हेयर अंदर आपको कॉल्स भी आ जाती हैं विश करने वाली, तो उससे भी आपका दिन बन जाता है। जो फ्रेंड्स आपको जानती हैं वो उनके भी कॉल्स आ जाती हैं या मैसेजेस आ जाते हैं, फेसबुक पे आ जाते हैं, तो इस तरीके से आपका दिन थोड़ा स्पेशल हो ही जाता है। तो इंशाअल्लाह ताला आप हमारे साथ रहिएगा। तो वीकेंड पे जो भी हम करेंगे, जिस तरह भी हम सेलिब्रेट करेंगे, आपको मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो बस जनाब घर आ गई, तो ये जो मेरे पास फूड पड़ा था लेफ़्ट ओवर, वही हम लोगों ने निकाला और वही मैंने इसको हीटअप किया और हम खाना स्टार्ट करने वाले हैं। और साथ में आज बच्चे जो हैं थोड़ा उनके लिए मैंने डिफरेंट फूड बनाया है, उनको कुछ और चाहिए था, किसी को नूडल्स चाहिए थे, किसी को पिज़्ज़ा चाहिए था, किसी के लिए मैंने चिकन नगेट्स बनाए, उनके लिए अलग फूड था। तो ये मैंने और नवीद ने, हम दोनों ने ये लेफ़्ट ओवर फूड खाया है और इस तरीके से हमने अपने दिन दिन का एंड किया है। अब ऑलमोस्ट तकरीबन तकरीबन बजने वाले हैं, तकरीबन आई थिंक आठ, साढ़े सात, पौने आठ का टाइम हो चुका है और यही टाइम होता है कि बस हम खाना खाएंगे जल्दी जल्दी और उसके बाद हम लोग बेड में चले जाएंगे। आजकल एक ड्रामा स्टार्ट किया है तो बस मुझे ये होता है कि जल्दी जल्दी से मैं खाना खाऊं और फ्री हो जाऊं और ऊपर जाके मैं अपने ड्रामा के कुछ एपिसोड्स देख लेती हूँ। मुझे वो बड़ा मज़ा आता है क्योंकि पूरा दिन मैं कोई इस तरह से कोई चीज़ नहीं देखती हूँ। हाँ, अगर मुझे कुछ देखना भी होता है तो बस वो आपको पता है मैं कुकिंग के दौरान या काम के दौरान अगर कोई ऐसा कोई शो लगा लेती हूँ, वो मॉर्निंग शो हो, ड्रामा हो या कुछ, लेकिन मैं वो देखती नहीं हूँ, बस सुनती रहती हूँ। तो वो सुनना मुझे अच्छा लगता है, लेकिन रात को जो मैं ड्रामा जो भी मैंने स्टार्ट किया हुआ होता है उसको मैं पूरे लाइक कंसंट्रेशन के साथ फिर मैं वो देखती हूँ। वो मुझे ऐसे नहीं अच्छा लगता कि सिर्फ आवाज़ सुनो, फिर उनका मैं एक सीन भी मिस नहीं करती हूँ। तो बस अभी यहाँ से खाना हम डन करेंगे, ऊपर जाएंगे और हमारा दिन हो जाएगा एंड। तो चलें जनाब, यही था मेरा आज का बर्थडे स्पेशल जो मेरा आज दिन था आपके साथ। मैंने कहा आपको बता देती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का व्लॉग भी आपको हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ कल आपके साथ सेम टाइम पे सेम चैनल पे एक नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखिएगा दुआओं में याद। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।